हेलो बच्चों, पढ़ाई से प्रतियोगिता तक के कार्यक्रम में मिशन टीम आप सभी बच्चों का स्वागत करती है। बच्चों, आज का हमारा प्रकरण है समास का दूसरा भेद यानी कि तत्पुरुष समास। आज हम तत्पुरुष समास के बारे में जानेंगे। शीट क्रमांक 53 जूनियर स्तर। चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, पहले हम तत्पुरुष समास की परिभाषा को जानेंगे। समास वह रूप है जिसमें वाक्य का दूसरा पद प्रधान होता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। बच्चों, इसमें जो पहला पद होता है वो गौण कहलाता है और जो दूसरा पद होता है वो प्रधान कहलाता है। इसकी बनावट में दो शब्दों के बीच विभक्ति चिन्ह, जैसे विभक्ति चिन्ह कौन कौन से होते हैं? को, के, लिए, की, में, से, पर आदि शब्दांश जो है वो दिखाई नहीं देते हैं, वो छिपे हुए होते हैं, यानी इन शब्दा शब्दांशों का लोप होता है, ये छिपे हुए होते हैं। बच्चों, इसके अलावा जिस शब्द के साथ इन विभक्ति चिन्हों का प्रयोग होता है वह गौण यानी अप्रधान कहलाता है। तत्पुरुष समास में प्रथम पद संज्ञा या विशेषण होता है तथा लिंग, वचन और कारक का निर्धारण जो होता है बच्चों, वो दूसरे पद के अनुसार ही होता है। जैसे मैं आपके सामने एक वाक्य बोल रही हूँ, गंगा जल लाओ। अब इसकी मैं अगर व्याख्या करती हूँ, इसको मैं आपको समझाती हूँ, तो ये इस प्रकार है कि इस वाक्य में गंगा जल लाने के लिए कहा गया है, यानी कि सुनने वाला यही तो कहेगा कि गंगा जल लाओ, है ना। तो उसने क्या सुना कि मुझसे कहा जा रहा है कि गंगा जल लाओ, तो सुनने वाला जो है वो गंगा लेकर तो नहीं आ सकता है, किंतु क्या लाएगा, वो जल अवश्य ही लेकर आएगा। अतः इस वाक्य में प्रथम पद जो है वो गंगा है, है ना, लेकिन वो प्रधान न होकर दूसरा पद जो है वो जल है, तो दूसरा पद प्रधान कहलाएगा, है ना, दूसरा पद प्रधान होता है। अतः ये वाक्य तत्पुरुष समास का एक अच्छा उदाहरण है। तत्पुरुष समास के भेद। बच्चों, तत् आज हम यहाँ तत्पुरुष समास के प्रथम भेद व्याधिकरण तत्पुरुष समास और उसके भेद के बारे में जानेंगे। तत्पुरुष समास के दो भेद होते हैं, व्याधिकरण तत्पुरुष समास और समानाधिकरण तत्पुरुष समास। बच्चों, व्याधिकरण तत्पुरुष समास जो है वो तत्पुरुष समास का वह रूप है जिसमें दूसरे पद में विभक्ति चिन्हों का प्रयोग होता है। व्याधिकरण तत्पुरुष समास कहलाता है। इसमें काय का प्रयोग होता है, विभक्ति चिन्हों का प्रयोग होता है। अब इसके भी भेद हैं, इसके भेद छह होते हैं। पहला है कर्म तत्पुरुष समास, इसमें बच्चों जो विभक्ति चिन्ह लगते हैं कर्म कारक के कारक चिन्ह, जैसे को का प्रयोग होता है, उसे क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास कहते हैं। अगर मैं आपके सामने इसके उदाहरण बोलूं तो जैसे कट फोड़ा यानी कि काट को फोड़ने वाला, जेब कतरा जेब को कतरने वाला। अब देखो यहाँ विभक्ति चिन्ह क्या आ रहा है? को आ रहा है। गगन चुंबी, गगन को चूमने वाला। अब दूसरा जो इसका भेद है वो क्या है? करण तत्पुरुष समास। बच्चों जिस तत्पुरुष समास में करण कारक के विभक्ति चिन्हों का लोप होता है, यानी कि से के द्वारा जो होता है वो दिखाई नहीं देते हैं, तो वो तत्पुरुष करण तत्पुरुष समास होता है। जैसे पद दलित, पद से दलित, शोकाकुल, शोक से आकुल, प्रकाश युक्त, प्रकाश से युक्त। संप्रदान तत्पुरुष समास। इसमें बच्चों के लिए विभक्ति चिन्ह का लोप होता है, जैसे रसोई घर। अब रसोई घर यानी कि रसोई के लिए घर, गौशाला यानी कि गायों के लिए शाला, रणभूमि यानी कि रण के लिए भूमि। अपादान तत्पुरुष समास। चौथा भेद जो है इसका अपादान तत्पुरुष समास है। जिस तत्पुरुष समास में विभक्ति चिन्ह से का लो से का लोप होता है, से दिखाई नहीं देता, जैसे लोकोत्तर, लोक से उत्तर, जल जात, जल से जात, जल रिक्त, जल से रिक्त। नंबर पाँच है इसका भेद संबंध तत्पुरुष समास। जिस विभक्ति चिन्हों का लोप होता है इसमें वो कौन कौन से हैं? का, के, की। जैसे देशवासी, देश का वासी, नगर सेठ, नगर का सेठ, राजमाता, राजा की माता। अब इसका जो छठा भेद है बच्चों वो है अधिकरण तत्पुरुष समास। जिस तत्पुरुष समास में मैं और पर विभक्ति चिन्हों का लोप हो, जैसे वन वास, वन में वास, डिब्बा बंद, डिब्बे में बंद, जीव दया, जीवों पर दया। बच्चों इससे पहले की शीट में हमने आपको कुछ होमवर्क कार्य करने के लिए दिया था। चलिए अब हम उसके उत्तर देख लेते हैं। बच्चों इसका पहला उत्तर है कि परस्पर संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक पदों के मेल को क्या कहते हैं? समास कहते हैं। अब दूसरा जो इसका उत्तर है बच्चों कि दूसरा उत्तर है इसका कि समास के भेद छह होते हैं। अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास और द्वंद्व समास। बच्चों आज फिर हम हम आपको अभ्यास कार्य करने के लिए दे रहे हैं। बच्चों इसमें पहला प्रश्न है कि संबंध तत्पुरुष समास किसे कहते हैं, ये आपको लिखना है। बच्चों, इसका दूसरा प्रश्न है कि अपादान तत्पुरुष समास के तीन उदाहरण आपको लिखने हैं। तो बच्चों, ये था आज के 53 क्रमांक शीट क्रमांक का सार, जिसे आपने इस वीडियो के माध्यम से समझा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।